प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के जन स्वास्थ्य पाठ्यक्रम में आपका स्वागत है। आज एक हम ऐसे टॉपिक को लेकर आए हैं जो किसी मनुष्य के जीवन को भी बचा सकती हैं, वह है आपातकालीन परिस्थितियों का प्रबंधन। पिछले भाग में आपने देखा है कुछ परिस्थितियों के बारे में, जैसे कि डूबना, जलना, बिजली का झटका आदि को। तो आज हमारे साथ हैं डॉक्टर निधि गर्ग हमारे स्टूडियो में। हमारे साथ जो डॉक्टर निधि गर्ग हैं, जो बचे हुए आपातकालीन स्थितियों के बारे में बताएंगे, जैसे दौरे पड़ना, पेट दर्द आदि के बारे में।
धन्यवाद डॉक्टर स्नेहलता। जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि हम आपातकालीन स्थितियों के बारे में हमने जाना। पिछले भाग में हमने कुछ आपातकालीन स्थितियां जानी थी जिसमें डूबना, लू लगना, सांप का काटना आदि थी। इस भाग में हम इनसे बची हुई जो आपातकालीन स्थितियां हैं जो और किसी व्यक्ति के जीवन में आ सकती हैं उनके बारे में जानेंगे, क्योंकि ये एक आपातकालीन स्थिति ऐसी है जिसमें व्यक्ति को तुरंत मदद की ज़रूरत होती है। तो एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आप उस आपातकालीन स्थिति में क्या प्राथमिक उपचार दे सकते हैं, इसके विषय में आज हम जानेंगे। आइए जानते हैं सबसे पहले दौरे पड़ना, जिसे हम कन्वल्जन्स कहते हैं, कि यदि किसी व्यक्ति को दौरे पड़ जाते हैं तो उस समय बिना घबराए, बिना एंग्जाइटी के या बिना अपनी सुध-बुध खोए हम उस व्यक्ति की कैसे मदद कर सकते हैं, इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि क्या वह स्थितियां हो सकती हैं जिसमें दौरे पड़ते हैं। बीमारियां जिनमें दौरे पड़ते हैं, जैसे बच्चों में यदि उच्च ज्वर हो या फिर कृमियों का संक्रमण हो जिसमें कि टेपवर्म या राउंडवर्म्स होते हैं, उस उस स्थिति में बच्चों को दौरे आ सकते हैं। मस्तिष्कीय मलेरिया, एनसेफलाइटिस, मेनिनजाइटिस, दिमागी तपेदिक, यदि किसी के दिमाग में टीबी चला जाए या दिमाग की टीबी हो जाए तो उसमें दौरे पड़ सकते हैं। ब्रेन ट्यूमर, मिर्गी आदि, ये सब कंडीशंस ऐसी हैं जिसमें दौरे पड़ते हैं। इसके अतिरिक्त मनोवैज्ञानिक कारण हो सकते हैं जैसे कि हिस्टीरिया, गर्भावस्था में उच्च रक्तचाप की स्थिति, मस्तिष्काघात, ये कुछ ऐसी कंडीशंस हैं या जिसमें हम बीमारियों में दौरे पड़ना देखते हैं कि व्यक्ति में, पेशेंट में दौरे पड़ गए हैं। इस समय पे स्वास्थ्य कार्यकर्ता की क्या भूमिका होती है, आइए उसके बारे में जानते हैं। सर्वप्रथम रोगी को मुंह से कुछ भी देने से मना कर दें कि जैसे हम देखते हैं लोगों को लगता है कि मुंह से कुछ दवाई दे दी जाए इस समय ताकि ठीक हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले उसको मुंह से कुछ भी ना दें और पीड़ित व्यक्ति के कपड़े यदि तंग हैं, टाइट हैं तो उन्हें ढीला कर दें। व्यक्ति को आराम से ज़मीन पर लिटा दें। उसके आसपास भीड़ इकट्ठी ना होने दें ताकि उसके आसपास वायु का संचार, वेंटिलेशन उचित प्रकार से हो, वह सांस अच्छे से ले पाए। व्यक्ति के सिर के नीचे तकिया लगाएं या व्यक्ति को बाईं करवट लिटाकर उसके स्वयं का हाथ उसके सिर के नीचे रखें।
इस चित्र में हम देख सकते हैं कि किस प्रकार हम व्यक्ति को ज़मीन पर लिटा रहे हैं और उसको हम साइड करवट दे करके आराम से उसको लिटा रहे हैं ताकि उसके मुंह से कोई भी झाग या कोई उल्टी हो, कुछ भी है तो वह उसके श्वास नली में ना जाए और वह श्वास अवरोध अर्थात उसको सांस लेने में दिक्कत उत्पन्न ना कर सके। श्वास नली साफ रहे ताकि उल्टी झाग श्वास नली में पहुंचकर अवरोध ना करें। जीभ ना कटने पाए इस चीज़ का ध्यान रखें। यदि किसी कारणवश जीभ कट भी गई है तो खून बहने के कारण श्वास अवरोध ना हो इस चीज़ का हमें स्पेशल विशेष ध्यान रखना है और रोगी को प्राथमिक उपचार के बाद चिकित्सक की सलाह और अन्य उपचार के लिए शीघ्र अस्पताल भेजना है। पेट दर्द, जिसे हम बोलते हैं कि एक्यूट एब्डोमिनल पेन, ये कुछ हालात ऐसे होते हैं कि कभी-कभी तो पेट दर्द हम घरेलू चिकित्सा से ठीक कर लेते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो रहा है, बहुत तेज़ पेट में दर्द होता है, जिसको हम घरेलू चिकित्सा से संभव नहीं है कि ठीक कर पाएँ। तो उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। पहले जानते हैं कि इसके कारण क्या हो सकते हैं, तेज़ पेट दर्द होने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। जैसे कि आमाशय में गड़बड़ी, जिसे हम आम भाषा में गैस्ट्राइटिस बोलते हैं, पेप्टिक अल्सर हो गया है या एसिडिटी है, आंत की गड़बड़ी है जिसमें कृमि संक्रमण हो सकता है, अपेंडिसाइटिस हो सकता है, आंत्र अवरोध जो आपकी इंटेस्टाइन्स हैं उसके अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है, या तो वो वॉर्म्स की वजह से हुआ है या किसी ट्यूमर की वजह से हुआ है, वो भी कोई कारण हो सकता है, हर्निया आदि, या फिर यकृत और पित्ताशय की कोई बीमारी है जिसमें जैसे पित्ताशय की थैली में पथरी हो गई है या ट्यूमर है, तो ऐसी कुछ कंडीशंस हैं जिसमें कि पेट दर्द हो सकता है। किडनी या मूत्र नली में पथरी, संक्रमण, शोथ आदि। गर्भाशय तंत्र की कोई बीमारी हो सकती है जैसे कि अंडाशय में रसोली हो, डिंब नली, गर्भाशय में संक्रमण, ट्यूमर आदि। इन सब कारणों से पेट में दर्द हो सकता है। तो ये चीज़ें हमें देखनी है कि इनमें से कोई कारण तो नहीं है जिसकी वजह से पेट में दर्द हो रहा है। अब इस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका क्या हो जाती है, आइए जानते हैं। सर्वप्रथम रोगी को मुंह से कुछ भी ना दें, अर्थात अगर कोई व्यक्ति उसको कुछ देना चाहता है कि ये दवाई खा लो या फिर ये चीज़ पी लो, तो ऐसा कुछ भी नहीं करना है, उसको मुंह से कुछ भी नहीं देना है। यथाशीघ्र योग्य चिकित्सक के पास अस्पताल भेज दें या अस्पताल भेज दें ताकि एक्सरे, अल्ट्रासाउंड आदि की मदद से बीमारी का सही निदान हो सके और उसके अनुसार उपचार किया जा सके। यह भी सुनिश्चित करें कि अस्पताल से ठीक होकर लौटने के बाद व्यक्ति दवा, परहेज़, खान पान का सही पालन कर रहा है, क्योंकि यदि वह दवा टाइम पे नहीं लेगा, परहेज़ नहीं करेगा, खान पान उसका सही नहीं होगा, तो यह स्थिति वापस से आ सकती है। तो इसलिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका है कि वह उसे इस चीज़ के बारे में ध्यान रखे कि जो व्यक्ति है वह ठीक से दवा ले रहा है, परहेज़ कर रहा है और उसका खाना पीना ठीक है।
अब जानते हैं शिरोघात के बारे में, हेड इंजरी। यह एक बहुत महत्वपूर्ण स्थिति है, बहुत गंभीर स्थिति होती है। यदि किसी को सिर में चोट लग जाती है तो उस समय की क्या कंडीशन, पेशेंट बहुत ज़्यादा घबरा जाता है, उसके आसपास के लोग घबरा जाते हैं कि इस समय क्या करना है, खून उसको दिखाई देता है। तो इस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या मदद कर सकता है, आइए जानते हैं। सबसे पहले देखते हैं यदि किसी व्यक्ति को शिरोघात हुआ है, हेड इंजरी हुई है, तो उसके क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं। सिर में तेज़ दर्द तथा चक्कर आना, उल्टी की इच्छा होना, जिसे हम बोलते हैं नोजिया की, उसको मितली करने का मन करता है, कई बार उल्टी आ भी जाती है और वह उल्टी बहुत बहुत तेज़ आती है, बहुत ज़ोर की उसको उल्टी आती है। नाक या कान से रक्त या तरल या स्राव का आना, थोड़े समय के लिए बेहोशी, पूर्ण बेहोशी, एकाग्रता में, स्मरण करने में या चलने फिरने में गड़बड़ी हो सकती है और दौरे पड़ना भी एक इसका लक्षण हो सकता है। इस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका क्या है? पीड़ित व्यक्ति का यथाशीघ्र निदान करके उसे सावधानी से अस्पताल पहुंचाने की व्यवस्था करें। यदि आपको लगता है कि कोई व्यक्ति शिरोघात से पीड़ित है तो उसको हम यथाशीघ्र निदान करके उसे सावधानी के साथ तुरंत अस्पताल पहुंचाने की व्यवस्था करें ताकि उसका क्षति जो है कम से कम हो पाए। पीड़ित व्यक्ति को ले जाने उठाने में सावधानी रखनी चाहिए। गर्दन में कॉलर लगाकर कम झटकों के साथ शीघ्र अतिशीघ्र अस्पताल भेजने की व्यवस्था करें। यदि आपको लगता है कि व्यक्ति के सिर से खून आ रहा है तो प्रेशर बैंडेज देकर के उसको प्राथमिक उपचार देना चाहिए और अस्पताल भेजने की व्यवस्था करनी चाहिए। स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या ना करें? मरीज़ को घर में ही रखकर देखभाल करने की भूल ना करें। यदि पेशेंट बेहोश नहीं हुआ है, सिर से चोट, सिर में चोट लगी है लेकिन उसको खून नहीं निकल रहा है, तो ये सोचकर कि सिर में चोट लगी है लेकिन खून नहीं निकल रहा है, ना वो व्यक्ति बेहोश हुआ है, तो उसको घर में ही रखकर हम देखभाल कर लेते हैं, ऐसा बिल्कुल ना करें। उसको डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए और जल्दी अस्पताल पहुंचाने की जल्दी में मस्तिष्क या गर्दन को झटका ना दें कि आप भी घबरा जाएं कि उसको तुरंत अस्पताल पहुंचाना है, हमने तुरंत उसको उठा लिया, ऐसा भी नहीं करना है। आराम से सावधानी पूर्वक उसको उठाना है। जैसे हमने बताया था कि कॉलर को सहा-, गर्दन को कॉलर का सहारा देकर के आपको उठाना है। बिना गर्दन को सहारा दिए पीड़ित को उठाने की कोशिश ना करें, इससे झटका ज़्यादा आ सकता है और व्यक्ति को अधिक क्षति पहुंच सकती है। आइए अब जानते हैं अस्थि भंग फ्रैक्चर के बारे में। ये एक ऐसी कंडीशन है कि जिसके बारे में कोई आ, कभी भी आ सकती है, कभी व्यक्ति गिर गया, किसी के साथ दुर्घटना हुई या टक्कर लगी। आजकल जैसे कैल्शियम की कमी व्यक्तियों में बहुत ज़्यादा मिल रही है, विटामिन डी की, तो हमने देखा है व्यक्ति अगर बेड से भी गिर जाता है तो उसको फ्रैक्चर हो जाता है। तो ये तो एक आप चिकित्सकीय है, आपका डिजीज़ हो गया कि जिसमें आपका फ्रैक्चर हो रहा है, लेकिन कई बार दुर्घटना के कारण भी फ्रैक्चर हो जाता है। जैसे बच्चे खेल रहे हैं, खेलते खेलते गिर गए, या फिर कहीं कोई व्यक्ति गिर गया, कोई दुर्घटना हो गई, एक्सीडेंट हो गया, तो उस समय भी अस्थिभंग की कंडीशन हो सकती है। तो सबसे पहले जानते हैं कि अस्थिभंग अर्थात ये फ्रैक्चर है क्या। शरीर की किसी हड्डी का दो या दो से अधिक भागों में टूट जाना, कट जाना या दरार आ जाना अस्थिभंग कहलाता है। अगर शरीर में जो हड्डियां हैं वो दो भागों में या दो से अधिक भागों में टूट जाती हैं या किसी मशीन से कट जाती हैं या फिर उसमें कोई दरार आ जाती है, तो उस कंडीशन को हम अस्थिभंग कहते हैं। अस्थिभंग में सामान्य बनावट में बदलाव आ जाता है और उस हिस्से के कार्य बाधित हो जाते हैं। जैसे कि आपने देखा ही होगा, यदि व्यक्ति का फ्रैक्चर हो जाता है तो उस समय वो उससे काम करने में असमर्थ होता है। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि जो हम फ्रैक्चर बता रहे हैं उस समय क्या कंडीशन रहती है। जो आप पैर का चित्र देख रहे हैं, इसमें दो चित्र हैं। एक में आपको बिल्कुल सामान्य स्थिति में जो हड्डी है वो दिखाई दे रही है और दूसरे में फ्रैक्चर आपको दिखाई देगा कि जहाँ से आप कटा हुआ या जो आप छिन्न हिस्सा देख सकते हैं कि ये फ्रैक्चर वाला भाग है कि इसमें फ्रैक्चर हुआ है। इसमें हड्डी बिल्कुल स्मूथ है, एक सार है, इसमें कहीं पर उसमें विच्छेद हो गया है, तो यह कंडीशन अस्थिभंग की कहलाती है। आइए अब जानते हैं इसके प्रकार क्या हैं। प्रकार जानना आपको इसलिए ज़रूरी है कि जब कभी आप कहीं जा रहे हैं, आप रोड साइड देखें कि किसी व्यक्ति का फ्रैक्चर हुआ है, तो आपको पता रहे कि यह सामान्य अस्थिभंग है या फिर इसके अलावा कंपाउंड कॉम्प्लिकेटेड है, जिसकी जिसको जानने के पश्चात आप उस प्रकार से उसकी चिकित्सा तो नहीं कहूँगी मैं कि प्राथमिक उपचार उसको आप दे सकते हैं। तो सबसे पहला है सामान्य अस्थिभंग, जिसमें शरीर के किसी भाग की हड्डी दो या दो से अधिक भाग में टूट जाती है, लेकिन बाहरी त्वचा क्षतिग्रस्त नहीं होती। इसमें आप देखेंगे कि हड्डी जो है वो दो या दो से अधिक भाग में तो टूट गई है, लेकिन बाहर आपको कुछ भी दिखाई नहीं देता, अर्थात बाहर ना खरोंच है, ना ही उसका आ, कोई ब्लीडिंग हो रही है, कुछ नहीं हो रहा है। इसको हम सामान्य अस्थिभंग कहते हैं। जैसे आप आ, पिक्चर में देख सकते हैं कि जो आपका नॉर्मल फ्रैक्चर है उसमें सिर्फ हड्डी टूटी है और कुछ नहीं हुआ है। दूसरा प्रकार है खुला, जिसे हम ओपन या कंपाउंड अस्थिभंग कहते हैं। हड्डी का कोई टुकड़ा या भाग शरीर की त्वचा के अंदर से बाहर निकल आता है। इसमें संक्रमण होने के खतरे के कारण यह खतरनाक होता है। जैसा आप चित्र में देख सकते हैं, जो हमने आपको पहला चित्र दिखाया था, इसमें आ, सिंपल क्रैक आया है हड्डी में, लेकिन जो हड्डी है वो अपनी जगह से नहीं हिली है। लेकिन जो दूसरा आप देख रहे हैं कंपाउंड फ्रैक्चर, इसमें हड्डी जो है त्वचा से बाहर आ गई है। इसका एक जो कोना है वह त्वचा से बाहर आ गया। जब बाहर आता है तो खून बहने लगता है क्योंकि क्षतिग्रस्त हो जाती है वहाँ से त्वचा, तो इसलिए ये कंपाउंड फ्रैक्चर कहलाता है।
तीसरा प्रकार है जटिल या कॉम्प्लिकेटेड अस्थिभंग। इसमें फ्रैक्चर के साथ आसपास की शिरा, धमनी या स्नायु तंत्र भी क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। जैसा आप चित्र में देख सकते हैं कि इसमें जो वहाँ का ह्यूमरस वाला पार्ट है वो फ्रैक्चर हुआ है, तो जो आसपास की आर्टरीज हैं, वेन्स हैं, नर्व्स हैं, उनमें भी क्षति पहुँची है, तो इसे हम जटिल या कॉम्प्लिकेटेड अस्थिभंग कहते हैं। दूसरा है कम्यूनिटेड फ्रैक्चर, जिसमें हड्डी तीन या उससे अधिक टुकड़ों में टूट जाती है। जैसे हम आम भाषा में बोलते हैं कि चूर हो गई है, तो इसमें आप नीचे चित्र में देख सकते हैं जो पैर की हड्डी है, जो फीमर है, उसके कई सारे टुकड़े हो गए हैं, तो इसको हम कम्यूनिटेड फ्रैक्चर कहते हैं। पांचवा प्रकार है डिप्रेस्ड फ्रैक्चर। यह आपका सिर में देखने को मिलता है। इसमें सिर की हड्डी में चोट लगने पर कपाल अस्थि टूटकर नीचे की ओर धंस जाती है, जैसे हम बोलते हैं डिप्रेशन हो जाता है, डिप्रेस हो गई है, तो ये आपको सिर्फ सिर की हड्डी में देखने को मिलता है, ये डिप्रेस्ड फ्रैक्चर होता है। ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर, इसमें हड्डी टूटने पर भी वह मुलायम बांस की छड़ी की तरह मुड़ जाती है और यह अक्सर बच्चों में देखने को मिलता है, क्योंकि बच्चों की जो हड्डियाँ होती हैं वो इतनी सख्त नहीं होती हैं, मुलायम होती हैं, तो उन बच्चों जो बच्चे होते हैं उनमें ये ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर देखने को मिलता है। आइए अब जानते हैं कि यदि किसी व्यक्ति की हड्डी टूट गई है तो उसके क्या लक्षण देखने को मिलते हैं। हड्डी टूटने के हिस्से में बहुत तेज़ दर्द व उस जगह के आसपास सूजन हो जाती है। ये आपने आमतौर पे भी देखा होगा, यदि किसी व्यक्ति की हड्डी टूट गई है तो उसे असहनीय पीड़ा, जैसे हम बोलते हैं कि उससे दर्द सहन नहीं होता, इतना तेज़ दर्द होता है और उसके आसपास सूजन हो जाती है। हड्डी टूटने पर पॉपिंग या क्रैकिंग की ध्वनि भी सुनाई दे सकती है। हड्डी टूटने पर व्यक्ति की उस हिस्से की सामान्य बनावट बदल जाती है। जैसे आप देखते हैं कि हिस्सा सीधा है तो वह थोड़ा सा आपको फूला हुआ या जो उसका सामान्य बनावट है उसमें फ़र्क दिखाई दे सकता है। वह अंग किसी एक तरफ असामान्य रूप से मुड़ा हुआ या विकृत दिखाई दे सकता है। फ्रैक्चर वाली हड्डी की ऊपरी त्वचा नीली हो सकती है या खून भी निकल सकता है। कंपाउंड फ्रैक्चर में हड्डी का कोई टुकड़ा त्वचा से बाहर निकला हुआ दिखाई दे सकता है और वहाँ पर एक बड़ा घाव बन सकता है। जैसा हमने आपको बताया कंपाउंड फ्रैक्चर में जो हड्डी है उसका कोई हिस्सा त्वचा से बाहर आ जाता है तो वहाँ पर आपको एक घाव दिखाई दे सकता है। टूटी हुई हड्डी को हिलाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। जैसे यदि फ्रैक्चर पैर की हड्डी में हुआ है तो उसमें चलने फिरने में परेशानी हो सकती है, अर्थात उस जो हिस्से का कार्य संचालन है उसमें बाधा उत्पन्न हो जाती है। यदि हाथ में हड्डी में फ्रैक्चर हुआ है तो आपको हाथ हिलाना मुश्किल हो सकता है, पेशेंट को हाथ नहीं हिला पाएगा, उसको बहुत दर्द होगा, तो इसलिए जो टूटी हुई हड्डी है उसको हिलाने में काफ़ी दिक्कतें हो सकती हैं। तो ये सारे लक्षण आप देख कर के जान सकते हैं कि किसी व्यक्ति का जो हड्डी है वो फ्रैक्चर हुई है कि नहीं है।
अस्थिभ्रंश, डिसलोकेशन। जब चोट लगने या दबाव के कारण जोड़ की हड्डी अपने स्थान से अलग हो जाती है तो उसे अस्थिभ्रंश कहते हैं। इसमें जोड़ का कार्य नहीं हो पाता और कार्य करने पर बहुत अधिक दर्द होता है। ये स्थिति प्राय जोड़ों में उत्पन्न होती है, जैसे कंधे या कूल्हे का जोड़। जब हम अस्थिभ्रंश की बात करते हैं तो अस्थिभ्रंश का अर्थ है कि वह हड्डी टूटी नहीं है, अपनी जगह से हिल गई है। तो हड्डी हिलती कहाँ पे? जहाँ पे जोड़ होता है। तो यह चीज़ आपको जो जोड़ वाली हड्डी होती है उसमें देखने को मिलती है कि जैसे कंधे का आप बोलते हैं कि कंधा उतर गया, तो इसका अर्थ है कि डिसलोकेशन हो गया है, जो हड्डी है अपनी जगह से हटके दूसरी जगह आ गई है। या कूल्हे का जोड़ है उसमें भी हड्डी खिसक जाती है कई बारी, तो हम उसको अस्थि भ्रंश बोलते हैं। तो इस कंडीशन में भी पेशेंट को दर्द होता है और वह अपना कार्य ठीक से नहीं कर पाता है। इस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की क्या भूमिका होती है, आइए जानते हैं। सामान्य फ्रैक्चर में प्राथमिक उपचार के रूप में खपची या स्प्लिंट जिसे हम कहते हैं के सहारे उस अंग को सीधा करके बांध दें ताकि उस हिस्से की गति रुक जाए। अर्थात हमें उस हिस्से को इमोबिलाइज करना है, उस हिस्से में कोई मूवमेंट नहीं होने देना है ताकि वह हिस्से आराम से रहे और उसमें दर्द अधिक ना हो। जो ये खपची हम बात कर रहे हैं तो यह सपाट लकड़ी के टुकड़े या छड़ी या अन्य किन्हीं सख्त चीज़ों से बनाते हैं। या आपको लगता है कि आपके पास अभी कोई खपची नहीं है, आप कैसे उसकी मदद करेंगे, तो कोई भी सख्त चीज़ जो आपको सीधी है, सपाट है, उसको आप खपची के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा आप चित्र के माध्यम में देख सकते हैं कि व्यक्ति के पैर में फ्रैक्चर है तो उसको खपची के माध्यम से इमोबिलाइज किया जा रहा है। तो इसी प्रकार हाथ की हड्डी में भी इमोबिलाइजेशन कर सकते हैं खपची के माध्यम से। तो ये सब चीज़ें स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो है उसको सीखनी है, समझनी है कि वह किस प्रकार से किसी व्यक्ति का यदि फ्रैक्चर हुआ है तो उसकी मदद कर सकता है। संयुक्त फ्रैक्चर में सबसे पहले कटे फटे हिस्से की एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग करनी चाहिए और उसके बाद खपची या स्प्लिंट के सहारे उस हिस्से को गतिशून्य करके शीघ्र अतिशीघ्र अस्पताल भेजने की व्यवस्था करनी चाहिए। जैसे कंपाउंड फ्रैक्चर में आपको पता है घाव हो हो जाता है तो उस हिस्से में आपको एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग करनी है और फिर उस हिस्से को इमोबिलाइज करना है। जटिल फ्रैक्चर में यदि तीव्र रक्तस्राव हो रहा हो तो प्रेशर बैंडेज से पहले रक्तस्राव बंद करते हैं, फिर प्राथमिक उपचार करके अस्पताल भेजने की व्यवस्था करें। अन्य सभी तरह के फ्रैक्चर में एकमात्र यही उपाय है कि पीड़ित को प्राथमिक उपचार के बाद यथाशीघ्र सुरक्षित अस्पताल भेज दें, जिससे जटिलताएं उत्पन्न ना होने पाएँ। जितने भी आपके फ्रैक्चर हैं उसमें एकमात्र आपको यही करना है कि पीड़ित को प्राथमिक उपचार देना है, उस हिस्से की गति को आपको शून्य करना है, इमोबिलाइज करना है और उसको यथाशीघ्र सुरक्षित अस्पताल भेजना है, जिससे कॉम्प्लिकेशंस उत्पन्न ना होने पाए, संक्रमण ना होने पाए और पेशेंट का शीघ्र उपचार होकर वह जल्दी स्वस्थ हो जाए।
आइए अब जानते हैं विषपान, पॉइजनिंग के बारे में। यह एक ऐसी कंडीशन है जो कि बच्चों के साथ भी हो सकती है, बड़ों के साथ भी हो सकती है। ये सुसाइडल भी हो सकती है और होमिसाइडल, अर्थात कि कोई व्यक्ति आत्महत्या के रूप में भी कर सकता है या फिर दुर्घटनावश भी ले सकता है या किसी दूसरे को मारने के लिए भी विषपान दिया जा सकता है। तो लक्षण क्या होते हैं इसके, या सबसे पहले हम जानेंगे कि विष क्या होता है, ये कितने प्रकार के होते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं विष, जिसे हम आम भाषा में पॉइजन बोलते हैं, वह क्या है। वह पदार्थ जो किसी प्राणी के शरीर में किसी प्रकार भी पहुंचने पर उसके प्राण ले लेता हो अथवा उसका स्वास्थ्य नष्ट कर देता हो, उसे विष कहते हैं। अर्थात कोई भी ऐसी चीज़ जो अगर किसी जीवित व्यक्ति के शरीर में हम पहुंचाएं या पहुंच जाए किसी भी तरीके से, या तो उसके वह प्राण हर ले अर्थात उसकी मृत्यु हो जाए, या फिर उसका स्वास्थ्य खराब हो जाए कि वह ठीक नहीं रह पा रहा है, तो ऐसे किसी भी पदार्थ को हम विष कहते हैं। यह शरीर के भीतर तीन तरह से लिया जा सकता है, फेफड़ों के जरिए, त्वचा के जरिए और मुंह के जरिए। जैसे आप किसी जो आपकी जहरीली गैसें हैं वो आपके फेफड़ों के ज़रिए शरीर में पहुंचती हैं, या त्वचा के ज़रिए किसी ने कोई जहरीली चीज़ आपकी त्वचा पे लगा दी है तो त्वचा से अवशोषित होकर वह शरीर में पहुंच गई है। मुंह के ज़रिए जैसे आपने कोई चीज़ खा ली है या किसी ने खिला दी है तो वह मुंह के ज़रिए आपके शरीर में पहुंच जाती है। विष के प्रकार, आइए जानते हैं कि ये विष कितने प्रकार का हो सकता है। यह तीन प्रकार का हम इसको हम डिवाइड कर सकते हैं, स्थावर, जांगम और कृत्रिम। सबसे पहले जानते हैं कि स्थावर विष क्या होता है। स्थावर विष वृक्षों, पौधों और खानों आदि में से निकला हुआ माना जाता है, जैसे बच्छनाग, गुंजा, धतूरा, कनेर, तंबाकू, सीसा, पारा, संखिया आदि। अर्थात कोई भी ऐसा विष जो वृक्षों से, पौधों से या खान आदि से प्राप्त होता है उसे हम स्थावर विष कहते हैं। जांगम विष अनेक प्रकार के जीवों के शरीर, नख, दांत या डंक आदि में होता है। अर्थात जो जानवरों के थ्रू विष हमें मिलता है उसको हम जांगम विष कहते हैं, और जो हमें पेड़ पौधों से या खानों से मिलता है उसको हम स्थावर विष कहते हैं। जांगम विष के उदाहरण आप आ, सब जानते होंगे, जैसे सांप है, बिच्छू है, मकड़ी है, छिपकली है, ये सब जो है आपके विषैले होते हैं। तो इनसे जो विष हमें प्राप्त होता है उसको हम जांगम विष कहते हैं। कृत्रिम विष क्या है? कृत्रिम विष रासायनिक क्रियाओं से बनाए जाते हैं, जैसे क्लोरोफॉर्म, सल्फ्यूरिक एसिड, फिनाइल, चूहे मारने की दवा, पैराफिन, रासायनिक कीटनाशक आदि, ये सब आपके कृत्रिम विष में आते हैं। तो ये जितने भी कृत्रिम विष हैं ये प्राकृतिक रूप से नहीं पाए जाते हैं, ये सब आप रासायनिक क्रिया करके लेबोरेटरी में बनाते हैं।
इनके अलावा जो हम विष की श्रेणी में रख सकते हैं, सड़ा गला खाद्य पदार्थ, पेट्रोल, ब्लीच, खरपतवार नाशक, सल्फास, नींद की गोलियों की अधिक मात्रा, ये सब जो है आपके विष में ही आती हैं। अब जानते हैं विषाक्तता के लक्षण, अर्थात अगर किसी ने पॉइजन गलती से ले लिया है या किसी को दिया गया है तो उस व्यक्ति में आपको क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। सबसे पहले है जठरांत्र उत्तेजन, अर्थात गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इरिटेशन। कोई भी व्यक्ति जब उसको विष दिया जाता है तो सबसे पहले उल्टी, पेट दर्द या दस्त लगने की शिकायत करता है कि उसे उल्टियाँ लग गई हैं या पेट दर्द हो रहा है या फिर दस्त लग गए हैं। प्रलाप, डेलीरियम जिसे हम बोलते हैं कि बड़बड़ाना, यह ज़्यादातर रासायनिक विष या उपापचयी गड़बड़ी जो मेटाबॉलिक आपकी एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें अगर कोई गड़बड़ी हो जाती है तो उसके परिणाम स्वरूप ये उत्पन्न होता है, जिसमें कि टॉक्सीमिया अर्थात रक्त में विष पहुंच जाता है, उसके कारण ये स्थिति आपकी होती है। और जो आपका प्रलाप है ये प्राय अति अल्प नशे का सूचक भी होता है। जब हम बोलते हैं कि व्यक्ति नशे में बड़बड़ा रहा है तो अगर किसी व्यक्ति को नशा होता है तो उसमें भी वह प्रलाप करता है। बेहोश होना, अनकॉन्शियस, कोई पेशेंट बेहोश हो गया है तो यह जो आपका प्रमस्तिष्कीय जो क्षेत्र है ब्रेन का, सेरिब्रल पार्ट जो है, उसके क्षति होने पर जो प्रलाप है, जो हम बोलते हैं बड़बड़ा रहा था, वो बेहोशी में परिवर्तित हो जाता है। ऐंठन, कन्वल्जन्स, व्यक्ति में कन्वल्जन्स हो सकते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है आपका मेरुदंडीय ऐंठन और दूसरा मिर्गीजन्य ऐंठन, कि जिसमें स्पाइनल कन्वल्जन्स आते हैं। इसमें व्यक्ति होश में तो रहता है लेकिन शरीर में ऐंठन हो जाती है, जैसे जो जैसे कि आपका टेटनस में आपका शरीर में कन्वल्जन्स आते हैं, उस प्रकार से आपको इसमें कन्वल्जन्स देखने को मिलते हैं। दूसरा है आपका मिर्गीजन्य ऐंठन, जैसे एपिलेप्टिक टाइप कन्वल्जन्स जो होते हैं, इसमें पेशेंट को पता नहीं होता है कि उसको कन्वल्जन्स आ रहे हैं, उसमें वह संज्ञाहीन होता है। तो ये आपके कुछ प्रमुख लक्षण हैं विषाक्तता के। इसके अलावा एक लक्षण और देखने को मिलता है पेरिफेरल न्यूराइटिस, जो कि हमें सीसा, आर्सेनिक, सोना, पारा आदि से चिरकालिक विषाक्तता, अर्थात जो इनके साथ आ, काम कर रहे हैं व्यक्ति, जो इन खदानों में काम करते हैं या इनके साथ कोई प्रोडक्ट्स बनाते हैं, तो उनको ये क्रॉनिक जो टॉक्सिसिटी होती है उनके होने पर जो आपकी पेरिफेरल पेशी है, जो आपकी मसल्स होती हैं, उनमें दुर्बलता आ जाती है, जिसके कारण शरीर और जठरांत्र जो आपका गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल पार्ट है उसमें इरिटेशन होता है। तो ये सब आपके विषाक्तता के लक्षण हैं जिन्हें आपको ध्यान देना चाहिए।
पहचान कैसे करेंगे कि व्यक्ति ने यदि विष लिया है तो उसको कैसे हम पहचानेंगे? यदि मरीज़ होश में है तो खाए या खिलाए गए विष के बारे में बता सकता है। सल्फास, एसिड या क्षारीय विष के सेवन से पेट में लहर, जलन की शिकायत प्रमुख होती है। जैसे कोई व्यक्ति अगर आपको बताता है कि पेट में लहर से करके दर्द आ रहा है या जलन हो रही है, तो हो सकता है उस व्यक्ति ने सल्फास या एसिड या कोई ऐसा अल्कलाइन जो पॉइजन है वो ले लिया हो, तो ये आपको देखना है। मुंह से उल्टी, मुंह से या उल्टी से आने वाले पदार्थ की खास गंध खास विष की पहचान करने में सहायक होती है। कई बार विषों की अपनी कुछ खास गंध होती है जिसकी सहायता से हम पहचान सकते हैं कि ये कौन सा विष है। उल्टी से निकलने वाले पदार्थ की जांच से विष विशेष का पता चलता है, इसलिए जो व्यक्ति उल्टी करे विष कर पान के बाद, तो उस उल्टी को हमें सुरक्षित संरक्षित करके रख लेना चाहिए। इस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की क्या भूमिका होनी चाहिए? जब पीड़ित होश में हो तो यह जानने की कोशिश करें कि उसने क्या और कितनी मात्रा में निगला है। यदि पीड़ित के आसपास आपको कोई टैबलेट, खाली बोतल या कोई खाली डिब्बा रखा मिले तो अस्पताल में जांच के लिए उसे भेज दें। यह उस जहर को पहचानने में मदद कर सकता है जिसे लिया गया है। पीड़ित के मुंह को जांचें। यदि कोई जले हुए का निशान दिखे और यदि वह कुछ निगल सकता हो तो उसे उतना दूध या पानी दें जितना वह पी सकता है। पीड़ित को उल्टी करवानी चाहिए और उल्टी को कूड़ेदान या प्लास्टिक के बैग में रखें, जैसा हम आपको बता रहे थे पहले, और अस्पताल में जांच के लिए अपने पास रखें, उसको मतलब अस्पताल में जांच करने के लिए दे देना चाहिए। पीड़ित को जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी अस्पताल ले जाना चाहिए। यदि पीड़ित बेहोश है या आपकी मौजूदगी में बेहोश हो जाता है तो सबसे पहले आप उसकी सांस की जांच करें। यदि वह रुक गई हो तो तुरंत अपने मुंह से उसे सांस देने की प्रक्रिया शुरू करें। लेकिन यदि पीड़ित का मुंह और होंठ जले हुए हों तो यह तरीका आपको नहीं अपनाना चाहिए। ऐसे समय में कृत्रिम श्वसन तंत्र का आपको उपयोग करना चाहिए। यदि पीड़ित अब तक सांस ले रहा हो तो उसे रिकवरी पोजीशन में रखें, जो कि हमने आपको कन्वर्जन जब हमने पढ़ा था उसमें बताया था कि एक बच्चे को अस्पताल ले जाते वक्त सिर के नीचे की तरफ की स्थिति में अपने घुटों घुटनों के ऊपर रखा जा सकता है। अगर बच्चा है, आपको पता है कि वह अपने आप से ऐसे नहीं रह सकता है, तो अस्पताल ले जाते वक्त उसको आप अपने घुटनों, उसका जो सिर है आप अपने घुटनों के ऊपर रख सकते हैं। पीड़ित को ठंडा रखें, माथे पर ठंडा पैड रखें और शरीर, रीढ़ पर और गले के पीछे ठंडे पानी से स्पंज करें। पीड़ित को जितना संभव हो सके उतना द्रव्य पीने के लिए प्रोत्साहित करें। उसकी ट्विस्टिंग पे और फिट्स पे जो उसके कन्वर्जन्स हैं, जो उसके दौरे हैं, उस पर नज़र रखें।
स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या ना करे इस समय पे कि यदि किसी व्यक्ति ने जहर खा लिया है या उसको किसी ने जहर दे दिया है तो उस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या ना करे। जहर खाए हुए मरीज़ की स्थिति में सामयिक सुधार हो तो भी उसका इलाज स्वयं ना करे। यदि आपको लगता है कि उस मरीज़ की स्थिति में सुधार हो रहा है तो तब भी आप उसका अपने आप से इलाज करने का प्रयास ना करें, क्योंकि हो सकता है अभी वो ठीक है लेकिन कुछ कॉम्प्लिकेशंस ऐसे हो जाते हैं जो अब बाद में होते हैं, तो इसलिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता सुधार होने के बाद भी उसका इलाज स्वयं करने का प्रयास ना करें। जहर खाए हुए मरीज़ के इलाज के साथ पुलिस को भी खबर करें। जो आप पेशेंट है उसको अस्पताल तो लेके जा रहे हैं, साथ में पुलिस को भी सूचित करें कि इस व्यक्ति को जहर दिया गया है या इसने जहर खा लिया है, उसे छुपाने की कोशिश ना करें। अस्पताल में और चिकित्सक को दिए गए उपचार की पूरी जानकारी दें, कुछ भी छुपाएँ नहीं। यदि आप उसको अस्पताल ले जाते हैं तो आप चिकित्सक को बताएँ कि आपने उसको प्राथमिक उपचार क्या-क्या दिया है, ताकि जो चिकित्सक है उसी अनुसार उसका आगे चिकित्सा कर पाएगा। इसलिए चिकित्सक से कुछ भी छुपाना नहीं चाहिए। आइए अब जानते हैं लकवाग्रस्त रोगी की देखभाल कैसे की जाती है, क्योंकि जब पेशेंट पैरालाइज हो जाता है तो उसकी जो देखभाल है वह बहुत ज़रूरी हो जाती है। यह भी एक आपकी इमरजेंसी कंडीशन में आ जाता है कि उसकी जो लकवाग्रस्त रोगी है वो बिल्कुल डिपेंडेंट हो जाता है किसी दूसरे पर, तो उसकी देखभाल हमें कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले जानते हैं कि लकवे के कारण क्या-क्या हैं। प्रमस्तिष्कीय रक्तस्राव, जिसे हम सेरेब्रल हेमरेज बोलते हैं, जो कि हाई बीपी के कारण भी हो सकता है या चोट लगने के कारण हो सकता है। मस्तिष्क अर्बुद, ब्रेन ट्यूमर, दुर्घटना या हमले के कारण सिर पर चोट लगना, मस्तिष्क की धमनी फटना, शरीर के किसी भाग से रक्त के थक्के का विस्थापित होकर मस्तिष्क में पहुंचना, ये सब कुछ ऐसे कारण हैं जिनके कारण व्यक्ति लकवाग्रस्त हो सकता है। इस समय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की क्या भूमिका होनी चाहिए? लकवे की स्थिति में रोगी अपना काम स्वयं कर पाने में अक्षम होता है, इसलिए उन्हें अपने दैनिक कार्यों के लिए दूसरों के सहयोग की आवश्यकता होती है। तो हमें इसमें ध्यान ये रखना है स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते कि सबसे पहले व्यक्ति की व्यक्तिगत स्वच्छता, कि क्योंकि लकवाग्रस्त व्यक्ति जो होता है अधिकतर लेटे ही रहते हैं, तो उनकी व्यक्तिगत स्वच्छता को बनाए रखना अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसमें उनकी मुख स्वच्छता बनाए रखना, त्वचा की देखभाल, ये सब बहुत महत्वपूर्ण है ताकि उनमें कोई बीमारी ना हो। और विशेष करके पीठ की त्वचा की, क्योंकि वो लेटे रहते हैं तो उनका सारा दबाव स्पाइनल कॉर्ड पे, जो आपका स्पाइन है उस पे पड़ता है, जिससे कि दाब व्रण, जिसे हम बेड सोर्स बोलते हैं, वो हो जाते हैं। तो इसलिए आपको उनको करवट दे कर के लिटाना है, करवट बदलते रहना है ताकि उनको बेड सोर्स ना होने पाए। यदि किसी को हो जाते हैं तो उस प्रकार से उसकी चिकित्सा डॉक्टर की सलाह से की जानी चाहिए।
इसके अलावा सकारात्मक सोच, रोगी को ईश्वर में विश्वास रखने व सकारात्मक सोच रखने के लिए प्रेरित करें, जिससे उसकी स्थिति में सुधार आए। यदि लकवाग्रस्त व्यक्ति नकारात्मक सोचेगा तो वह अपनी स्थिति में सुधार नहीं ला पाएगा। तो इसलिए हमें उस व्यक्ति को प्रेरित करना है कि वह विश्वास रखे और अपने आप को पॉजिटिविटी के दायरे में रखे, पॉजिटिव बनाए, अपनी सोच को सकारात्मक बनाए, जिससे कि उसकी स्थिति में सुधार आए। रोगी की स्थिति के बारे में बताना, स्वास्थ्य कार्यकर्ता को चाहिए कि वह रोगी के परिवारजनों से उसकी सेहत से जुड़ी अहम बातों को ना छिपाए। अगर उसकी कंडीशन कैसी भी है तो वह जो उसके तीमारदार हैं, जो उसके परिवारजन हैं, उसको अवश्य बताए कि जो रोगी है उसकी स्थिति कैसी है। सबसे महत्वपूर्ण है गोपनीयता। सेहत में सुधार लाने के लिए ज़रूरी है कि मानसिक या शारीरिक रूप से आघात पहुंचाने वाली बातों को कुछ समय के लिए रोगी से गोपनीय रखा जाए, अर्थात कोई भी ऐसी बात उसको ना बताई जाए जिस जिससे उसको मानसिक या शारीरिक रूप से आघात पहुंचे। तो इसलिए ये सब एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता को जांचना चाहिए, समझना चाहिए कि अगर एक लकवाग्रस्त रोगी है तो उसकी किस तरह से देखभाल करनी है। तो शिक्षार्थियों, आज आपने आपातकालीन स्थितियों में प्रबंधन कैसे किया जाए इसके विषय में जाना। ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है क्योंकि इसमें आप किसी का जीवन बचाते हैं, किसी को जीवन बनाए रखने में मदद करते हैं। उसको कम से कम, अगर किसी को दुर्घटनावश कोई चोट लग गई है या उसके साथ कुछ दुर्घटना घटी है तो उसको कम से कम क्षति, यदि कम से कम क्षति पहुंचाने का कार्य आप कर सकते हैं। तो इसलिए आपको यह विषय जानना अत्यंत आवश्यक है। आशा है कि इस विषय से आपको अवश्य ही कुछ सहायता मिली होगी।
हमारे साथ डॉक्टर निधि गर्ग थे, जो आप लोगों को आपातकालीन स्थितियाँ जो बचे हुए थे उन सभी के बारे में क्या स्वास्थ्य कार्यकर्ता को करना चाहिए ना करना चाहिए उसके बारे में काफ़ी अच्छे डिटेल दिए हैं। और मैं डॉक्टर स्नेहलता एन की तरफ से उनको धन्यवाद करती हूँ।